नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी आप सभी लोग का आपके अपने चैनल ज्ञान की दुनिया में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको IC 38 exam के बारे में कई सारे टेस्ट के माध्यम से आपको बताते आ रहा हूं, आज मैं मॉडल टेस्ट पेपर का फोर्थ चैप्टर लेकर आया हूं और इसको आप लोग ध्यान से देखिएगा, जो आपके लिए काफ़ी लाभदायक 100 में 100% एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है या पूछे गए भी हैं। ऐसे सारे क्वेश्चन मैं आप लोग के सामने आज के दिन प्रेजेंट करने जा रहा हूं। तो दोस्तों, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और आप ध्यान से आंखें खोल करके देखिएगा। पहला क्वेश्चन यह है, निम्न में से कौन अपनी अनैच्छिक आय को बढ़ाने की रणनीति नहीं है? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें से दोस्तों मैं आप लोगों को डायरेक्ट बता रहा हूं, इसमें से जो ऑप्शन नंबर है वो डी सही है, बीमा क्रय। अब अगला प्रश्न बोल रहा है दूसरा, निम्न में कौन सा उत्पाद स्पर्शनीय है? इसमें से आपको डायरेक्ट मैं आपको आंसर बता रहा हूं, इसमें आपका आंसर नंबर सी सही है, जीवन बीमा। अब अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न नंबर 3 पूछ रहा है, किसी आजीवन बीमा में देय प्रीमियम एक अवधि बीमा योजना में देय प्रीमियम की तुलना में होता है। इसका आपको आंसर बता रहा हूं बी, कम। प्रश्न 4 लिया गया है, जीवन बीमा में व्यक्ति मृत्यु होने की दशा में उसके बंधक की प्रतिपूर्ति हो जाती है। इसमें आपका आंसर नंबर कौन सा सही है? ए, अवधि। प्रश्न 5 लिया गया है, जीवन बीमा में दिया गया प्रीमियम जितना होता है व्यक्ति की मृत्यु होने की दशा में उसके दावे द्वारा को देय बीमा राशि उतनी ही क्या होती है, अधिक होती है ना। इसमें से आपका ऑप्शन नंबर 5 का ए सही है, अधिक अधिक। प्रश्न 6 है, अवधि बीमा के संदर्भ में निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? इसमें आपका आंसर नंबर सी सही है। अब अगला प्रश्न लेते हैं 7, घटती अवधि बीमा पॉलिसी में प्रीमियम समय के साथ क्या होते हैं, बढ़ते हैं या घटते हैं या एक समान रहते हैं? इसमें आपका आंसर है सी, एक समान। प्रश्न 8 लिया गया है, अवधि बीमा योजना को परिवर्तन करवा कर एक बीमा में बदला जा सकता है। इसका आंसर मैं आपको बता रहा हूं ए, आजीवन बीमा।
अब प्रश्न 9 है, निम्न में कौन जीवन बीमा पॉलिसी खरीदने का प्राथमिक उद्देश्य है? इसमें आपका आंसर नंबर सी सही है, किसी व्यक्ति के धनार्जन क्षमता खोने पर उसके विरुद्ध सुरक्षा। प्रश्न 10 लिया गया है, निम्न में से किसे एक अवधि बीमा योजना की सलाह देना सबसे अच्छा माना जाता है? इसमें आपका आंसर नंबर सी सही है, उस व्यक्ति को जिसकी आय कम है परंतु उससे बीमा सुरक्षा चाहिए। प्रश्न नेक्स्ट 11 लिया गया है, घटती अवधि बीमा योजना के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? इसमें आपका आंसर नंबर बी सही है, अवधि के साथ प्रीमियम कम हो जाता है, ये गलत बात है। प्रश्न 12 लिया गया है, बंदोबस्ती बीमा के संदर्भ में निम्न से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें आपका आंसर नंबर सी सही है। अब 13 पूछ रहा है, निम्न में से कौन बंदोबस्ती बीमा का एक उदाहरण है? तो इसमें से आपका आंसर नंबर सी सही है, धन वापसी योजना। प्रश्न 14 लिया गया है, निम्न में से कौन सी बीमा योजना गैर परंपरागत जीवन बीमा योजना है? इसमें आपका आंसर नंबर बी सही है, यूनिवर्सल बीमा योजना। 15 लिया गया है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य तो यही है, वेरिएबल जीवन बीमा एक अस्थायी जीवन बीमा पॉलिसी है, ये गलत है, ऑप्शन नंबर ए सही है। अब 16 में चलते हैं, इंटरटेम्पोरल एलोकेशन से तात्पर्य है, इसका आंसर बी सही है दोस्तों, समय के साथ संसाधनों के बंटवारे को करना। प्रश्न 17 ले गए, परंपरागत जीवन बीमा योजना की सीमा निम्न में से कौन सा तत्व निर्धारित करता है? तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, प्रतिफल की दर का आकलन आसान नहीं होता है। प्रश्न 18 है, यूनिवर्सल जीवन बीमा पॉलिसी सर्वप्रथम कहां प्रस्तुत की गई थी? वाह, अमेरिका में प्रस्तुत की गई थी बेटा। प्रश्न 19 ले गए, कौन सा वर्ग वेरिएबल जीवन बीमा को सर्वाधिक पसंद करेगा? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर सी से शेयर बाजार के जानकार लोग। वाह। प्रश्न 20 है, पूछ क्या रहा है, यूलिप बीमा योजना के बारे में कौन सा कथन सत्य है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, शर्त, नियम, व्यय, बचत तत्व आदि मानकों पर यूलिप योजनाएं पारदर्शी होती हैं। प्रश्न 21 है, निम्न में से किसके अतिरिक्त सभी विशेषताओं एक वेरिएबल जीवन बीमा योजना में होती है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, प्रीमियम भुगतान में लोचनीयता।
प्रश्न 22 लिया गया है, बीमा पॉलिसी के संबंध में प्रीमियम शब्द क्या निरूपित करता है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी से पॉलिसी खरीदने के लिए बीमा धारक द्वारा किया गया मूल्य भुगतान। अब प्रश्न 23 लिया गया है, इनमें से कौन सा जीवन बीमा प्रीमियम के निर्धारण का एक कारक नहीं है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, छूट रिबेट। प्रश्न 24 है, पॉलिसी वापस लेना क्या है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर सही, उपार्जित समर्पण मूल्य के बदलने में पॉलिसी का समर्पण। वाह। प्रश्न 25 है, निम्नलिखित में से अधिशेष निर्धारित करने का कौन सा एक तरीका है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, देयताओं की तुलना में परिसंपत्तियों का मूल्य अधिक होना। प्रश्न 26 पूछ रहा है, जीवन बीमा कंपनियां के आधार पर देय प्रीमियम पर खरीदार के लिए छूट पेशकश कर सकती है। तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, खरीदार द्वारा चुनी गई बीमा धन। अब प्रश्न 27 पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है? प्रीमियम निर्धारण करते समय प्रयोग किए जाने वाले महत्वपूर्ण घटकों में ब्याज दरें शामिल रहती हैं। ब्याज दरों के संबंध में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? इसका आंसर होगा सी, ब्याज दर जितनी अधिक मानी जाएगी प्रीमियम उतना ही कम होगा। प्रश्न 28 है, नीचे दिए गए कौन सा कथन सही है? इसमें से सी सही है, व्यावसायिक तनाव नए कारोबार के चरण में अतिरिक्त खर्चों की वजह से उत्पन्न होता है। इसमें से ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न 29 है, बीमा कंपनियों द्वारा संपत्तियों के मूल्यांकन के संबंध में वह मूल्य है जिस जीवन बीमा कंपनी ने अपनी संपत्तियां खरीदी या प्राप्त की हैं। इसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, अंकित मूल्य। प्रश्न 30 है कि मामले में कंपनी बुनियादी लाभ और पहले से दिए गए बोनसों के 1% के रूप में बोनस घोषित करती है। तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी सही, कंपाउंड बोनस। प्रश्न 31 है, इनमें से किसे नैतिक खतरा के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है? पहला ए है, बीमा को खरीद के बाद जोखिमपूर्ण व्यवहार बढ़ जाता जाना, यही सही है। प्रश्न 32 है, निम्नलिखित में से जिसकी चिकित्सा परीक्षक की रिपोर्ट में जांच की जाएगी? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, ऊंचाई, वजन और रक्तचाप। प्रश्न 33 है, मनी लॉन्ड्रिंग धन को अर्थव्यवस्था में लाने की एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा मूल को छुपाया जाता है ताकि ये कानूनी तौर पर हासिल किया गया प्रतीत हो सके। इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, अवैध अवैध।
प्रश्न 34 है, फ्री लुक अवधि के दौरान पॉलिसी धारक द्वारा वापस लौटाई गई पॉलिसी के संबंध में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? इसमें आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। प्रश्न 35 दिया गया है, अगर एक किसी पॉलिसी दस्तावेज के विवरण के लिए जटिल भाषा का प्रयोग किया जाता है, इसके कोई अस्पष्ट उत्पन्न होता है तो इसे आमतौर पर कैसे समझा जाएगा? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, बीमा धारक के पक्ष में। प्रश्न 36 है, उस विकल्प का चयन करें जो पॉलिसी दस्तावेज का सबसे अच्छा वर्णन करता है। ए सही है, यह बीमा अनुबंध का साक्ष्य है। प्रश्न 37 है, प्रथम प्रीमियम की प्राप्ति बाद बीमा कंपनी आगे प्राप्त होने वाले प्रीमियम के लिए जारी करेगी? ऑप्शन नंबर डी सही है, नवीनीकरण प्रीमियम रसीद। प्रश्न 38 है, नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? बी सही है क्योंकि मैंने इसको पढ़ लिया था। प्रश्न 39 है, इनमें से कौन सा एक मानक बीमा पॉलिसी दस्तावेज का पहला भाग बनता है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, पॉलिसी अनुसूची। प्रश्न 40 क्या पूछ रहा है, एक महिला जो अनुबंध लेने के समय गर्भवती है, उसके लिए गर्भावस्था के कारण मौत की जोखिम को कवर नहीं करने का एक क्लॉज मानक पॉलिसी दस्तावेज में कौन से खंड में शामिल किया जाएगा? तो इसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी से पॉलिसी के विशेष प्रावधान। प्रश्न 41 है, नीचे दिया गया कौन सा कथन नामांकन के संबंध में गलत है? डी सही है भाई। प्रश्न 42, पॉलिसी के अंतर्गत गारंटीकृत समर्पण मूल्य प्राप्त करने के लिए कानून के अनुसार कब तक के लिए प्रीमियम भुगतान किया जाना चाहिए? इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, प्रीमियम का कम से कम 3 लगातार वर्षों के लिए भुगतान अवश्य किया जाना चाहिए। प्रश्न 43 पूछ रहा है, किसी पॉलिसी को कब व्यपगत समझा जाता है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, अगर रियायती अवधि में भी प्रीमियम भुगतान नहीं किया जाता है। प्रश्न 44 है, नीचे दिया गया कौन सा कथन बीमा पॉलिसी की रियायती अवधि के संबंध में सही है? इसमें से आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। डी कहाँ है? डी इधर छुपा लुका छुपी का खेल कर रहा है। डी है, रियायती अवधि के मानक सीमा 1 महीने या 31 दिन है। प्रश्न 45 पूछ रहा है, अगर पॉलिसी धारक देय तिथि का तक प्रीमियम भुगतान नहीं करता है और रियायती अवधि के दौरान मर जाता है तो ऐसे में क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी सही है।
सी है, बीमा कंपनी बकाया प्रीमियम को घटाने के बाद दावे का भुगतान करेगी। प्रश्न 46 है, व्यापगत पॉलिसी के पुनर्चलन के समय नीचे दिए गए कौन से पहलू को बीमा कंपनी द्वारा सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है? सबसे उपयुक्त विकल्प चुनें। 46 का सबसे उपयुक्त विकल्प ए है, पुनर्चलन के समय बीमा करने योग्य स्थिति के साक्ष्य। प्रश्न 47 पूछ रहा है, बीमा पॉलिसी के लिए बीमा अधिनियम 1938 के तहत नामांकन की अनुमति दी जाती है किस धारा के तहत? 47 का धारा 39 के तहत दी जाती है भाई अनुमति। प्रश्न 48 है, नीचे दिए गए कौन सा कथन ऐसी पॉलिसी के संबंध में गलत है जिस पर बीमा कंपनी से ऋण लिया गया है? इसका आंसर बी सही है। बी ये कह रहा है एक पॉलिसी में बीमा कंपनी के पक्ष में पॉलिसी समुनिर्देशन के नाकारण नामांकन रद्द हो जाएगा, यही सही है। प्रश्न 49 है, नीचे दिया गया कौन सा कथन बीमा पॉलिसी के समुनिर्देशन के संबंध में गलत है? इसका ऑप्शन आपको पता है क्या है? डी सही है, जो सबसे बड़ा है। आप पूछेंगे प्रश्न 50 क्या पूछा है, ये लास्ट क्वेश्चन है जबकि आपको पता है बीमा कंपनी द्वारा इनमें से कौन से बदलाव की अनुमति दी जाएगी। इसमें आपको ऑप्शन नंबर पता है कौन सही है? ए सही है, क्योंकि पॉलिसी के दो या दो से अधिक पॉलिसियों में विभाजन करना, यही सही है।